अभी तक आपने सुना, तुम्हें क्या लगता है कि तुम यहाँ पर आकर कुछ भी बकवास करोगी और हम मान लेंगे? रूपा जी ने कहा। मैंने कब कहा कि आप लोग बिना किसी सबूत के मान जाइए, मैं आपको अभी सबूत देती हूँ। मिस्टर कश्यप, पंक्ति ने कहा तो उसको बुलाने पर एक वकील वहाँ आया और साथ ही मिस्टर रंधावा भी आए, जिन्हें देखकर आर्या के होश उड़ गए थे। अब आगे शांति जी ने सारे मेहमानों को हाथ जोड़कर जाने के लिए कहा तो सारे लोग चले गए। डैड, आप यहाँ? आर्या ने कहा। हाँ आर्या, मैं यहाँ। क्यों चौंक रही हो? और हाँ, ये बात भी सच है कि अब पंक्ति मेरी पूरी प्रॉपर्टी की मालकिन है, इसलिए मैं वकील को भी लेकर आया हूँ जो कि ये पूरी बात सही तरह से समझा सके, मिस्टर रंधावा ने कहा। और फिर वहाँ खड़े वकील ने भी हाथ में एक पेपर लेकर उसकी सारी बात पढ़ी, जिसमें लिखा था कि मिस्टर रंधावा अपनी पूरी प्रॉपर्टी, पूरा बिजनेस, अपनी कंपनी, हर एक चीज़ पंक्ति के नाम कर रहे हैं। यहाँ तक कि कंपनी के हर एक डिसीजन लेने का हक अब सिर्फ पंक्ति को है और ये काम वो पूरे होशो हवास में कर रहे हैं और इसकी ओरिजिनल पेपर कोर्ट में जमा हो चुके हैं। वकील ने यह बात समझाई और फिर कागज़ वीर को दिया। ये सब सही कह रहा है, अब पंक्ति ही इन सब चीज़ों की असली मालकिन है, वीर ने कहा। लेकिन डैड, आपने ऐसा क्यों किया? अपनी बेटी होते हुए भी आपने पंक्ति के नाम से सब कुछ कर दिया? आर्या ने कहा। आज तक तुमने बेटी वाला कोई काम किया है? मुझसे ज़बरदस्ती सिग्नेचर करवा के तुम कंपनी के डायरेक्टर बन गई। मैंने तुम्हें गलत करने से रोका था, तुमने मुझसे सारे रिश्ते नाते तोड़ दिए, यहाँ तक कि ये कहा कि मैं मर भी जाऊँगा तो देखने नहीं आओगे। तो कैसे, किस लिहाज से खुद को मेरी बेटी कह रही हो? और तुमसे ज़्यादा तो पंक्ति ने किया है मेरे लिए। इस एक महीने में मेरा एक्सीडेंट हो गया था, मेरी जान इसने बचाई है, मेरी सेवा की बेटी बनकर रही मेरे पास। पंक्ति ही मेरी बेटी है और मैंने अपनी बेटी पंक्ति के ही नाम से सब कुछ कर दिया, मिस्टर रंधावा ने कहा। यह आपने सही नहीं किया डैड, आर्या ने कहा। तुम लोगों को ये सही लगे या ना लगे, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। वीर ने पंक्ति पर गलत इल्ज़ाम लगाया, उसे अपनी ज़िंदगी से निकाला, लेकिन फिर भी पंक्ति अकेले नहीं है, उसका ये बाप उसके साथ है, मिस्टर रंधावा ने कहा। थैंक यू देव पापा, पंक्ति ने मुस्कुराकर कहा। इसमें थैंक यू की बात नहीं है, ये तुम्हारा हक था बेटा। मैं चलता हूँ, डेढ़ घंटे में मेरी फ़्लाइट है लंदन के लिए, मिस्टर रंधावा ने कहा और फिर वहाँ से चले गए। साथ ही वकील भी वहाँ से चला गया। तो मुझे उम्मीद है कि अब आप लोगों को मेरी सारी बातों पर भरोसा हो चुका है और अब अगर आप लोगों को इस घर में रहना है तो मेरे साथ ही रहना होगा, और अगर आप इस घर से जाते हैं तो मैं वीर को इस कंपनी से भी निकाल दूँगी। और फिर जैसा मैंने कहा है ना, वीर को और ना आर्या को कहीं नौकरी नहीं मिलेगी। और फिर आप लोग कैसे रहेंगे ये आप जानिए, पंक्ति ने कहा। तो ये है तुम्हारा असली रूप। अगर मुझे पहले पता होता ना तो कभी ज़िंदगी में मैं तुम्हें अपने बेटे की पत्नी नहीं बनने देती। और याद रखना, तुम्हारी इन गलतियों के लिए ना मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, रूपा ने कहा। मैं आपकी माफ़ी के लिए मरी नहीं जा रही हूँ, तो आप अपनी माफ़ी, प्यार, इज्जत अपने पास रखिए, मुझे इनकी ज़रूरत नहीं है, पंक्ति ने कहा। पंक्ति, तुम रूपा मम्मी से ऐसे बात नहीं कर सकती हो, आर्या ने गुस्से में कहा। मैं कुछ भी कर सकती हूँ, जब जो मेरे मन में आएगा मैं वही करूँगी। आज से और अभी से ये घर मेरा है, तो अगर आप लोगों को यहाँ रहना है तो मेरे हिसाब से रहना होगा, और अगर आप लोगों को यहाँ नहीं रहना चाहते हैं तो और भी अच्छा होगा, आपके लिए भी और मेरे लिए भी, पंक्ति ने कहा। देख लिया आपने मम्मी जी, मैंने कहा था ना कि ये लड़की इस घर के लायक नहीं है। आपको तो मेरी बात समझ ही में नहीं आती है हर वक्त। पंक्ति पंक्ति पंक्ति, जिसकी घर से जाने के बाद भी आप इसी का राग अलाप रही थी ना। आप खुद ही देख लीजिए कैसी है आपकी पंक्ति, रूपा जी ने कहा। आपको इतना बुरा क्यों लग रहा है? आपसे तो मेरा कोई रिश्ता नहीं है ना, घर के किसी इंसान से मेरा कोई रिश्ता नहीं है, तो किसी को भी बुरा नहीं लगना चाहिए। मैं अच्छी रहूं या बुरी रहूं, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। और अब से आप सबको एक ख़ास बात बता दूं, आप सारे लोग ना मुझे थोड़ी तमीज़ से और थोड़ी ढंग से बात करेंगे, क्योंकि अगर मुझे गुस्सा आ गया ना तो सबको इस घर से बाहर फेंक दूंगी। और उसके बाद ये जो हमारी होने वाली दुल्हन है ना आर्या, वही पूरे शहर में कटोरा लेकर घूमेगी और आप लोगों का पेट भरेगी, पंक्ति ने कहा। पंक्ति, तुम मुझसे ऐसी बात नहीं कर सकती हो और ना ही मेरे बारे में ऐसा बोल सकती हो, आर्या ने कहा। ऑफ कोर्स कर सकती हूँ, मेरे जो मन में आएगा मैं कर सकती हूँ। मैंने पहले भी कहा है, अब घर में कोई फंक्शन नहीं होगा, कोई शादी नहीं होगी और बस मेरा राज होगा, पंक्ति ने कहा। काश मुझे पता होता कि तुम इतना भी गिरोगी, बहुत गलत किया है मैंने तुमसे प्यार करके, वीर ने कहा। मैंने बोला था ना प्यार करने, मैंने फोर्स किया था तुमको मुझसे शादी करने के लिए, तुमने सब कुछ अपनी मर्ज़ी से किया था, तो अब जो किया है उसे भुगतो। मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है, जब मैं अच्छी थी तब आप लोग को पसंद नहीं थी और अब मैं बुरी बन गई हूँ तो आप लोगों को पसंद नहीं हूँ। आप लोगों को तो आर्या के जैसी ही बुरी और घटिया लड़कियाँ ही पसंद आती है ना, तो देखो मैं बन गई हूँ, बुरी तो हूँ लेकिन मैं इतनी घटिया नहीं हूँ जितनी बुरी और घटिया आर्या है। बहुत शौक है ना आपको आर्या को अपने घर की बहू बनाने का, उससे शादी करने का। तो एक बात याद रखिएगा आप लोग कि जो लड़की अपने पिता की नहीं हो सकी ना, वो इस दुनिया में किसी की भी नहीं हो सकती है। एक पिता अपने बच्चों के लिए कितना करता है, कितना मानता है अपने बच्चों को बचपन से। और आर्या को और इसके पापा से तो बहुत पहले से मिलते होंगे ना आप लोग। आप सबको तो पता होगा देव पापा कितने अच्छे हैं, कितना मानते हैं सबको। तो जब ये लड़की वैसे इंसान की नहीं हो सकती है तो आप लोगों की कहाँ से होगी? खैर, मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप लोग किसे प्यार करो, किसे अपना दिल दो या किसे अपनी पूरी ज़िंदगी दे दो। मुझे बस अपने पैसे और प्रॉपर्टी से मतलब थी, वो मुझे यहाँ आकर मिल गई है। अब मैं किसी के पर्सनल मैटर में टांग नहीं अड़ाने जाऊँगी, लेकिन हाँ, मेरी मर्ज़ी के खिलाफ कुछ मत करना। अगर इस घर में रहना है तो, पंक्ति ने मुस्कुराकर कहा। रवि, घर का पुराना सर्वेंट, मेरे लिए एक गिलास पानी लेकर आना, पंक्ति ने कहा। तो रवि किचन से उसके लिए पानी लेकर आता है और वो पानी पीती है। रूपा मम्मी, आप देख रही हैं ना कैसे महारानी बनकर बैठी हुई हैं। ये लड़की मुझे एक सेकंड और भी बर्दाश्त नहीं हो रही है, आर्या ने कहा। तुम लोगों को मैं बर्दाश्त नहीं हो रही हूँ ना, थोड़ा वक्त लगेगा। आसमान से ज़मीन पर गिरने के बाद ना समझने के लिए थोड़ा वक्त चाहिए होता है। रवि, अभी सात बज रहे हैं और मुझे एक घंटे में डिनर रेडी चाहिए यहाँ डाइनिंग टेबल पर, पंक्ति ने कहा। जी मैडम, ठीक है, रवि ने कहा और फिर किचन में चला गया। आप सब जाइए, कुछ देर आराम कर लीजिए, कपड़े बदल लीजिए और ठीक आठ बजे आप सब मुझे डाइनिंग टेबल पर मिलेंगे। मुझे आप लोगों को इस घर में रहने के लिए कुछ रूल्स और रेगुलेशन बताने हैं जिसे आपको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, पंक्ति ने कहा। तुम्हें क्या लगता है कि तुम हमें ऑर्डर दोगी तो हम मान लेंगे? आर्य ने कहा। तुम्हारे पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है, या तो मेरे ऑर्डर मानो या फिर अपना इंतज़ाम खुद कर लेना। याद है इस घर की मालकिन? नहीं नहीं, महारानी अब मैं हूँ, पंक्ति ने मुस्कुराकर कहा और फिर कमरे में चली गई। हे भगवान, ये पंक्ति ही थी ना? ऐसा रूप लग रहा था जैसे तूफान हो, रूपा जी ने कहा। शायद अब पंक्ति तूफान ही बन चुकी है, क्योंकि शायद हमने जो उसके साथ किया वो सच में गलत था। कहीं ऐसा तो नहीं कि सच में मैंने पंक्ति पर झूठा इल्ज़ाम ही लगाया हो और इसी बात का वो बदला लेने आई है, वीर ने कहा। नहीं वीर, हमने खुद देखा था पंक्ति और शिवम को एक साथ बेड पर, आर्या ने कहा। यही बात तो समझ नहीं आ रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई पंक्ति और शिवम को फंसा रहा हो, क्योंकि अगर पंक्ति सच में शिवम से प्यार करती थी, उसके साथ पंक्ति का अफेयर था, तो वो यहाँ क्यों आएगी? मुझसे कई गुना ज़्यादा पैसे शिवम के पास है, उसे तो शिवम के साथ ही चले जाना चाहिए ना। उसे क्या फ़र्क पड़ेगा कि वो मुझसे बदला लेने आएगी या किसी से बदला लेने आएगी, वीर ने कहा। तू बिल्कुल सही सोच रहा है वीर, अब मुझे लग रहा है कि तेरी आंखों पर ये बेवकूफ़ी की जो पट्टी बंधी थी ना, वो धीरे धीरे उतर रही है, लेकिन बात यह है ना कि अब बहुत देर हो चुकी है। अब शायद पंक्ति तुझसे इतनी नाराज़ है ना कि शायद कभी तुझे माफ़ नहीं कर पाए, क्योंकि एक औरत के लिए उसका चरित्र, उसका सम्मान बहुत ज़रूरी होता है और तूने उसी को चोट पहुंचाई है, शांति जी ने कहा और वहाँ से चली गई। पंक्ति अपने कमरे में आई और बेड पर बैठकर रोने लगी। ये सब मैं क्या कर रही हूँ? मेरा परिवार है ये, मेरे लोग हैं ये, और मैं इनके साथ ऐसा बर्ताव कर रही हूँ। लेकिन आर्या को सबक सिखाना बहुत ज़रूरी है और उसके लिए यही एक उपाय है, क्योंकि यहाँ कोई मेरी बात का भरोसा नहीं करेगा। मैं आप सबको बहुत प्यार करती हूँ, आप लोगों की बहुत इज्जत करती हूँ, लेकिन मुझे ये सब करना पड़ेगा, वरना आर्या वो कभी पीछे नहीं हटेगी, वो कभी हमें चैन से जीने नहीं देगी, पंक्ति ने हल्का रोते हुए कहा। और तभी उसके सर पर किसी ने हाथ रखा और उसने जल्दी से अपने आंसू पोंछे और चौंक कर जब उसने पीछे देखा तो उसके सामने शांति जी खड़ी थी। मुझे लगा ही था कि तू यहाँ पैसे के लिए तो नहीं आ सकती है, शांति जी ने कहा। ये आप क्या कह रही हैं? आपको नीचे मेरी बात सुनाई नहीं देती है क्या? मैं यहाँ अपने पैसों के लिए ही आई हूँ और मुझे आप लोगों से कोई मतलब नहीं है, तो प्लीज़ आप इतना प्यार मत दिखाइए मुझे, पंक्ति ने हल्का हिचकिचाते हुए कहा। तुम मेरे सामने एक्टिंग करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने तेरी अभी सारी बातें सुन ली है और तू नहीं कहती क्या मुझे पता नहीं है चलता? मैं जानती थी कि तू कभी गलत नहीं हो सकती है, तू मेरी प्यारी सी बच्ची है। मैं ये भी जानती थी कि तू यहाँ ज़रूर आएगी, अपने परिवार के पास, अपने पति के पास ज़रूर आएगी। मुझे लगता ही था तेरे साथ गलत हुआ है। मेरा यकीन करो, मैंने इस घर में, इस घर के लोगों को हमेशा समझाया कि तू बिल्कुल सही है और गंगा की तरह पवित्र है, लेकिन इन सबको आर्या ने तेरे खिलाफ बहुत ज़्यादा भड़का दिया है। लेकिन अब सब कुछ ठीक हो जाएगा, तू चिंता मत कर, मैं तेरे साथ हूँ, शांति जी ने कहा तो पंक्ति रोते हुए उनके गले लग गई। Thank you दादी, एक आप ही हैं जिसने मुझ पर अपना भरोसा नहीं टूटने दिया। जिसके भरोसे, जिसका हाथ थाम कर मैं इस घर में आई थी, उसी ने मुझे अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया। तो मैं क्या करती दादी? इसमें सिर्फ आर्या की गलती नहीं है, वीर की भी उतनी ही गलती है। आर्या ने कह दिया और उसने मान लिया मेरा शिवम के साथ। पंक्ति ने रोते हुए कहा, रो मत बेटा, मैं जानती हूँ कि तू मेरे से कितना प्यार करती है और जब अपने ही हमें दूर कर देते हैं तो वो बहुत तकलीफ़ देता है। पिछले दस महीने से हमारे घर को तो जैसे आर्या का ग्रहण ही लग गया है और तू नहीं थी तो ऐसा लग रहा था जैसे मनहूसियत छा गई थी पूरे घर पर। एक एक दिन कैसे गुजारा है हमने, हम ही जानते हैं। आर्या ने तो जैसे मेरा जीना हराम कर दिया था, शांति जी ने कहा। मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी दादी, इस घर की खुशियाँ, हंसी, पुराने दिन सब कुछ लौट आएंगे। एक बार मैं आर्या को हमारी ज़िंदगी से निकाल दूँ और फिर मैं फिर कभी बता दूंगी कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, पंक्ति ने हल्का रोते हुए कहा।
क्या तू माँ बनने वाली है? हे भगवान, तेरे आते ही देख मेरे होठों पर कैसी मुस्कान छा गई है। वीर सुनेगा तो खुशी से पागल हो जाएगा। तू हमारे घर के लिए बहुत शुभ है पंक्ति, और अब तो मेरा पर पोता या पर पोती आने वाला है। मैं तो बहुत खुश हूँ, शांति जी ने खुशी से चहकते हुए कहा। लेकिन देखिए ना दादी, कैसी हिम्मत पाई है मैंने। ये खुशखबरी सबसे पहले अपने पति को सुनाई जाती है। इस बच्चे के पिता को सुनानी चाहिए थी, लेकिन मैं चाह कर भी उसे नहीं बता पा रही हूँ। कोई बात नहीं, एक बार मैं आर्या से छुटकारा पा लूँ, उसके बाद सबको बताऊँगी, लेकिन वीर को कभी माफ़ नहीं करूँगी। उसने मुझे धोखा दिया है। मेरे होते हुए वो आर्या से शादी करने वाला था। उसने मुझे बहुत तकलीफ पहुंचाई है दादी, मुझे जीते जी मार दिया उसने, पंक्ति ने रोते हुए कहा और शांति जी ने फिर से उसे गले लगा लिया। इसमें भी इसकी कोई गलती नहीं है बेटा, उस पर तू रूपा ने आर्या से शादी करने के लिए दबाव डाला था और इसके लिए आर्या ने रूपा को कहा था। रूपा ने और आर्या ने वीर के ऊपर बहुत दबाव डाला। रूपा ने तो वीर को कसम तक दे दिया अपनी, तब जाकर वीर माना है। तेरे बिना वीर का क्या हाल था ये तो मैंने देखा है। ना ठीक से खाता पीता था, ना सोता था और ना ही चैन से जीता था। हंसना तो जैसे भूल ही गया था। एक जिंदा लाश बनकर रह गया था वो तेरे बिना। रोज़ रोता था और मुझसे कहता था कि दादी, मैंने ऐसा कौन सा पाप किया था कि जिससे मैं इतना प्यार करता था उसी से दूर हो गया। शांति जी ने कहा, फिर भी दादी, वीर को अपनी गलतियों का एहसास होना चाहिए ताकि आगे चलकर कभी वो मेरे साथ ऐसा ना करे। एक बार तो मैंने उसके सारे इल्ज़ाम सह लिया, लेकिन दोबारा नहीं सह पाऊँगी। एक बार तो उसके बिना ज़िंदा रह गई, लेकिन दोबारा उसके बिना मैं सच में मर जाऊँगी। पंक्ति ने कहा, ऐसा कभी फिर नहीं होगा पंक्ति, तुझे बस ये लड़ाई जीतनी है, अपने पति के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने होने वाले बच्चे के लिए। और अब सबके सामने मैं ऐसा ही चाहती हूँ कि मैं तुझे पसंद नहीं करती हूँ। अभी मैं जाती हूँ, किसी ने अगर मुझे तेरे साथ देख लिया ना तो दिक्कत हो जाएगी, शांति जी ने कहा। तो पंक्ति ने हाँ में सिर हिलाया और फिर शांति जी पंक्ति के कमरे से बाहर चली गई। कुछ देर के बाद आठ बज गए और जैसा कहा गया था डिनर डाइनिंग टेबल पर रेडी था। तभी पंक्ति नीचे आती है और देखती है कि वहाँ पर सिर्फ शांति जी हैं, बाकी कोई भी नहीं है। लगता है अभी तक उन लोगों ने तेरी बात को सीरियस नहीं लिया है, तुझे फिर से सख्ती ही लेनी पड़ेगी, शांति जी ने कहा। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं दादी, जितना मैंने सोचा था उससे ज़्यादा टेढ़े यहाँ के लोग हैं, पंक्ति ने मुस्कुराकर कहा। तो शांति जी भी हंसती। अब देखते हैं कि तू कैसे इन टेढ़े लोगों से डील करती है, शांति जी ने मुस्कुराकर कहा। और फिर पंक्ति ने रवि को बुलाया। रवि, एक काम करो, सबके कमरे में जाओ और सबको बुला कर लाओ, और अगर कोई आने से मना करे तो उनसे कहना कि अगर वो नहीं आएंगे तो दादी के साथ जो होगा उसकी जिम्मेदार वो खुद होंगे, पंक्ति ने कहा। जी ठीक है मैडम, रवि ने कहा। और फिर वो सबके कमरे में गया और सबको पंक्ति की कही हुई बात बोल दिया। लगभग दो मिनट के अंदर ही सारे लोग जल्दी से नीचे आए अरे वाह, आप लोग तो एक्सप्रेस निकले। चलो अच्छा है, कम से कम आप लोग अपने परिवार के किसी सदस्य के बारे में तो चिंता करते हैं, पंक्ति ने कहा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी दादी के बारे में ऐसा कहने की? तुम जानती हो ना मैं उनसे कितना प्यार करता हूँ। मेरी दादी को अगर तुमने कुछ किया ना तो मैं तुम्हें। वीर ने इतना ही कहा था कि पंक्ति बीच में ही बोल दी, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम किससे प्यार करते हो और तुम्हारे पसंद नापसंद से तो मुझे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता है। तुम होते कौन हो मुझे ऑर्डर देने वाले? मेरे पति लगते हो क्या? पंक्ति ने कहा तो वीर हैरानी से और गुस्से से उसे देख रहा था। तुम? आर्या ने इतना ही कहा था कि पंक्ति फिर से बीच में बोल पड़ी, जस्ट शट अप आर्या, तुम्हारी धमकियाँ सुन सुन के ना मैं पक चुकी हूँ। मुझे पता है तुम क्या बोलने वाली हो। पंक्ति, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई ऐसे बोलने की? तुम वीर से बात नहीं कर सकती हो, यही बोलना है ना? बहुत बार बोल चुकी हो अभी तक, मुझे नहीं सुनना है तो अपना मुंह बंद रखो, पंक्ति ने कहा। आज पहला दिन है ना, इसलिए आप लोगों के साथ में थोड़ी सॉफ्ट हूँ, लेकिन कल से ऐसा नहीं होगा। कल से जो मेरी बात नहीं मानेगा ना वो घर से बाहर होगा। कसम खाकर कह रही हूँ मैं। मैं सबको अभी के अभी रूल्स एंड रेगुलेशन बता देती हूँ जो कि आप लोगों को यहाँ पर फॉलो करने हैं, और जो नहीं करेगा अपना अंजाम खुद जानता है, पंक्ति ने कहा। रूल्स? शांति जी ने कहा। जी हाँ रूल्स। रूल नंबर एक, कल से सुबह सात बजे तक सारे लोग उठ जाएंगे। रूल नंबर दो, ब्रेकफास्ट सुबह आठ बजे होगा। सारे लोग उसी टाइम पर नीचे डाइनिंग टेबल पर प्रेजेंट रहेंगे। जो भी नहीं आएगा उसे पूरा दिन खाना नहीं मिलेगा। लंच का टाइम दो बजे का रहेगा, तो जिसको मन हो वहाँ लंच कर सकता है, ऑफिस बाहर कमरे में आपकी मर्जी। और रात को आठ बजे फिर से डिनर टाइम जो कि सारे लोग एक साथ करेंगे। आज से हर वक्त आप लोगों के दिमाग पर घड़ी चलनी चाहिए और हर काम आज से हर वक्त आप लोगों के दिमाग पर घड़ी चलती रहनी चाहिए। हर एक काम समय के अनुसार किया जाएगा। जो टाइम मैंने बताया उसी टाइम के बाद किसी को भी खाना नहीं मिलेगा। रूल नंबर तीन, इस घर में मुझसे पूछे बगैर कुछ भी नहीं आएगा और ना ही कोई भी फंक्शन होगा। ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर तीनों का मेनू मैं डिसाइड करूँगी। इस घर में आज से सिर्फ वही होगा जो मैं कहूँगी, इसके अलावा कोई दूसरी चीज़ सोचेगा भी नहीं। रूल नंबर चार, रात को नौ बजे के बाद कोई भी घर से बाहर नहीं रहेगा। लेटेस्ट कोई नौ बजे तक ही बाहर रह सकता है, और वो भी डिनर करने के बाद। आठ बजे यहाँ डिनर करने के लिए वीर भी रहेगा, क्योंकि अब ऑफिस का सारा काम मैं ही देख रही हूँ। तो तुम साढ़े सात बजे तक घर आ जाओगे और उसके बाद तुम घर से भी काम कर सकते हो। रूल नंबर पाँच, मैं हर महीने घर के सारे लोगों को पाँच हज़ार अपने खर्चे के लिए दूंगी। वीर की सैलरी उसमें नहीं रहेगी, उसे ऑफिस में काम करने के लिए अलग से सैलरी मिलेगी। और हाँ, आर्या को भी महीने के पाँच हज़ार मिलेंगे क्योंकि उसे मैंने कंपनी से निकाल दिया है। किसी भी इंसान की छोटी गलती पर उसके महीने के पैसे काट लिए जाएंगे। अगर आप लोगों को ये रूल्स मंजूर है तो आप इस घर में रहेंगे, वरना आप यहाँ से जा सकते हैं। और हाँ, इन सारे रूल्स को ना अपने दिमाग में अच्छी तरह से बैठा लीजिए, क्योंकि मुझे एक ही बात को बार बार दोहराना अच्छा नहीं लगता है। पंक्ति ने कहा, ये घर है, ये कोई हॉस्टल नहीं, हर चीज़ की टाइम पर होगी, किसी की कोई मर्जी नहीं चलेगी। रूपा जी ने गुस्से में कहा, आप लोगों के लिए ये हॉस्टल ही है, घर तो मेरे लिए है। समझ लीजिए कि ये आप लोगों का यहाँ रहने का रेंट है। फ्री में छत, फाइव स्टार होटल जैसा खाना, मस्त वाली लाइफ मिलेगी तो उसके बदले कुछ तो कीमत चुकानी पड़ेगी ना। पंक्ति ने कहा, लेकिन तुम मुझे मेरी ही कंपनी से नहीं निकाल सकती हो पंक्ति, आर्या ने कहा। निकाल सकती हूँ क्योंकि वो कंपनी तुम्हारी नहीं मेरी है, और जो मेरा है उसमें मैं किसी और की दखलंदाजी बर्दाश्त नहीं करूँगी, आर्या ने वीर की तरफ देखकर कहा। पता है पंक्ति, तुम्हारी इन हरकतों से ना मुझे तुमसे और नफरत हो रही है, वीर ने कहा। पहले कौन सा तुम मुझे रोमियो की तरह प्यार करते थे, जब तक मन चाहा अपने पास रखा और जब मन भर गया तो इल्ज़ाम लगाकर अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया। ऐसा प्यार करने से अच्छा है कि तुम मुझसे नफरत ही करो। अब मुझे कोई भी डिस्कशन नहीं चाहिए। सारे लोग अभी डिनर करेंगे और किसी को प्रॉब्लम है तो अपने कमरे में जा सकते हैं, लेकिन कल उन्हें पूरा दिन खाना नहीं मिलेगा, पंक्ति ने कहा। उसके बाद सबने खाना खाया और अपने अपने कमरे में सोने चले गए। मौका देखकर शांति जी पंक्ति के कमरे में जाती हैं। पंक्ति, तूने सोचा है कि तू क्या करेगी, कैसे आर्या का सच सबके सामने लाएगी? शांति जी ने कहा। नहीं दादी, कुछ समझ नहीं आ रहा है। ये सब बुरा बनने का नाटक तो मैंने बस इसलिए किया ताकि कैसे भी वीर और आर्या की शादी रोक दूँ और इस घर में आकर वीर के साथ रह सकूं, लेकिन अब आगे क्या करूं? पंक्ति ने कहा। मेरे पास एक उपाय है, शांति जी ने कहा। क्या उपाय? पंक्ति ने पूछा। मुझे लगता है कि अगर आर्या खुद से बोलेगी ना तो ज़्यादा अच्छा होगा और सबको यकीन हो जाएगा, शांति जी ने कहा। दादी आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन आर्या ऐसे बोलेगी क्यों? पंक्ति ने कहा। बोलेगी नहीं, उससे बुलवाना पड़ेगा। तू कुछ भी कर जिससे वो अपना गुनाह खुद ही कबूल कर ले और वो रिकॉर्ड कर ले या फिर सबको सुना, शांति जी ने कहा। हाँ, अब मुझे ये सोचना है कि ये मैं कराऊंगी कैसे। अब आप जाइए और आराम करिए, आगे का मैं सोचती हूँ, पंक्ति ने कहा और फिर शांति जी वहाँ से चली गई। पंक्ति कुछ देर सोचती है कि वो आर्या से कैसे सच उगलवाए और फिर सो जाती है। सुबह के साढ़े सात बज रहे थे। पंक्ति फ्रेश होकर अपने कमरे से बैठी थी, तभी वीर वहाँ से गुजरता है और उसकी नज़र पंक्ति पर पड़ती है। रॉयल ब्लू कलर की प्लेटेड पल्लू करके साड़ी के साथ स्लीवलेस ब्लैक ब्लाउज, चेहरे पर मेकअप और पिंक कलर की लिपस्टिक, लंबे खुले बाल, पंक्ति के इस रूप नए रूप में वो और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी।
वीर को पता ही नहीं चलता है और वो पंक्ति के पास खींचा चला जाता है और उसे देखकर पंक्ति तुरंत खड़ी होती है। तुम तुम क्या कर रहे हो यहाँ पर? पंक्ति ने पूछा। मैं तुमसे बात करने आया हूँ, वीर ने कहा। लेकिन मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, पंक्ति ने कहा और वहाँ से जाने लगी। लेकिन तभी वीर ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसे वापस अपने पास खींचा। क्या कर रहे हो तुम? पंक्ति हल्के गुस्से में चिल्लाई। तुमसे बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। क्यों कर रहे हो? मैंने कहा ना मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है, पंक्ति ने कहा। मुझे करनी है। तुम मुझे बताओ कि तुम यहाँ क्यों आई हो? मैं नहीं मानता हूँ कि तुम यहाँ पैसों के लिए आई हो या प्रॉपर्टी के लिए आई हो। तो अब मुझे बताओ कि तुम अभी क्यों आई हो? कुछ दिन पहले गई हो तुम यहाँ से, वीर ने कहा। कुछ दिन नहीं, एक महीना हो गया। इतना भी याद नहीं है तुम्हें? पंक्ति ने कहा। एक महीना छः दिन दस घंटा और चौबीस मिनट हुए हैं तुम्हें इस घर से गए हुए। सब याद है मुझे, लेकिन मुझे जानना बस ये है कि तुम अभी क्यों आई हो। जब यहाँ मेरी शादी की तैयारियाँ शुरू हो गई थी, तुम तब भी आ सकती थी जब मैं शादी के बारे में सोच भी नहीं रहा था, वीर ने कहा। सोच भी नहीं रहे थे? हमेशा से सोचते थे, हमेशा से आर्या से ही शादी करना चाहते थे तुम, पंक्ति ने गुस्से में हल्का चिल्लाकर कहा। ऐसा कुछ नहीं है, वीर ने चिल्लाकर कहा। ऐसा ही है वीर, और अगर ऐसा नहीं है तो सवाल ये है कि तुमने मेरा इंतज़ार क्यों नहीं किया? पंक्ति ने गुस्से में कहा। मैंने तुम्हारा इंतज़ार किया। हाँ मैंने किया तुम्हारा इंतज़ार, वीर ने कहा। तो पंक्ति एक पल के लिए चुप होकर उसकी आंखों में खो गई और फिर उसकी आंखों के सामने हर एक बात घूमने लगी। उसकी प्रेगनेंसी की बात, वीर की शादी की खबर सुनने की बात। झूठ बोल रहे हो तुम, पंक्ति ने कहा। तुम्हें जो सोचना है सोचो, लेकिन अब मैं तुम्हारी आंखों में देखकर सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता हूँ। क्या तुम वापस इसलिए आई हो ताकि हम अपनी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत कर सकें? वीर ने पूछा। अचानक ये सब क्यों? भूल गए तुम मेरे साथ क्या क्या किया था? पंक्ति ने भरी आंखों के साथ गुस्से में कहा। मैं कुछ नहीं भूला हूँ, मुझे हर एक बात याद है। मुझे याद है कि मैंने कहा था कि अगर तुम मेरे सामने आकर सारी बातें कॉन्फ्रेंस कर लोगी तो मैं तुम्हारी सारी बातें मान लूँगा। वीर ने कहा। मुझे भी याद है कि मैंने तुमसे कहा था कि जब तुम्हारा दिमाग शांत होगा तब बात करेंगे, लेकिन तुमने कहा था कि जब रिश्ता ही नहीं बचेगा तो बात क्या करोगे? पंक्ति ने कहा। हाँ कहा था मैंने, याद है मुझे कि तुमने मुझसे कहा था कि जब मैं शांत हो जाऊंगा तब तुम मुझसे बात करोगी। मैं शांत तो हुआ, लेकिन तब आई नहीं तुम। नहीं आई ना, एक दिन भी नहीं आई, एक कोशिश भी नहीं की तुमने मुझसे मिलने की। और याद रखना कि घर छोड़कर तुम गई थी। वीर ने कहा। तुम रोक भी तो सकते थे, वहीं खड़े थे ना तुम जब मैं जा रही थी, तो रोका क्यों नहीं? पंक्ति ने कहा। ठीक है, मानता हूँ मैंने नहीं रोका, लेकिन जब तुम उस वक्त घर छोड़कर चली गई थी तो अब क्यों आई हो? अब क्यों आई हो तुम यहाँ? अब क्यों बता रही हो कि तुम मुझसे प्यार करती हो? वीर ने हल्का गुस्से में पूछा। प्यार नहीं, नफरत करती हूँ मैं तुमसे। मैं तुम लोगों को वही दर्द देना चाहती हूँ जो तुम लोगों ने मुझे दिया है। पल पल घुटती रही हूँ मैं, मरी हूँ मैं तुम्हारी वजह से।
कभी कभी तो मन करता था कि जैसे अपनी नस काट कर इस दुनिया से चली जाऊँ, लेकिन फिर लगता था कि मैंने कोई गलती नहीं की थी तो सज़ा मुझे क्यों मिल रही थी। लेकिन अब बस, अब मेरी बारी है दर्द देने की। बहुत प्यार देखा है ना तुमने मेरा, लेकिन अब मेरा नफरत देखोगे, पंक्ति ने गुस्से में कहा और फिर कमरे में चली गई। ये क्या कर दिया मैंने? कैसे मैंने अपनी पंक्ति पर शक किया? कैसे मैंने एक बार भी नहीं सोचा कि वो गलत नहीं थी? शायद हालात गलत है, लेकिन अब मैं क्या करूं? तुम्हारी नफरत नहीं बर्दाश्त कर पाऊंगा पंक्ति, वीर ने खुद से कहा। कुछ देर बाद पंक्ति नीचे आती है तो देखती है कि आठ बजने में बस पाँच मिनट बाकी है और डाइनिंग टेबल पर ब्रेकफास्ट लग रहा था। आठ बजते ही सारे लोग नीचे आते हैं। अरे वाह, मुझे तो लगा कि आप लोगों को एक दो दिन की सैलरी काटनी पड़ेगी या फिर एक दो दिन भूखा रखना पड़ेगा, तब आप लोगों के अकल ठिकाने आएगी। लेकिन आप लोग तो एक दिन में ही बिना कुछ किए ही सुधर गए। Very good, I am impressed. चलिए बिना टाइम वेस्ट किए खाना खाते हैं, पंक्ति ने कहा और उसके बाद सारे लोग खाना खाते हैं। कुछ दिन यूं ही बीतते हैं। पंक्ति और शांति जी कुछ ना कुछ कोशिश कर रहे थे जिससे कि आर्या का सच सामने आए, लेकिन आर्या बहुत शातिर थी, इसलिए ये करना थोड़ा मुश्किल हो रहा था। इन दिनों वीर और पंक्ति थोड़े करीब भी आ गए थे, लेकिन अब तक वीर को पंक्ति की प्रेगनेंसी के बारे में नहीं पता था। करीब पंद्रह दिन बीत जाते हैं। पंक्ति अपने कमरे में बैठी थी और कुछ काम कर रही होती है, तभी आर्या उसके कमरे के बाहर आती है। आर्या को पंक्ति के कमरे के बाहर शांति जी देख लेती हैं। आर्या पंक्ति के कमरे में क्यों जा रही है? ये कुछ ना कुछ अपने मुंह से ज़रूर बोलेगी। मैं रूपा और वीर दोनों को यहाँ लेकर आती हूँ और इन दोनों की बात सुनाती हूँ, लेकिन अगर मैं उन लोगों को उनके कमरे में बुलाने गई तब तक ही आर्या ने काम कर दिया तो एक काम करती हूँ, उन लोगों को कॉल करके बुलाती हूँ, शांति जी ने खुद से कहा और फिर रूपा जी और वीर को कॉल करके वहाँ पंक्ति के कमरे के पास बुलाई और कुछ ही पल में दोनों वहाँ भी पहुँच गए। मम्मी जी, आपने हम दोनों को यहाँ पर क्यों बुलाया है? रूपा जी ने पूछा। मैं तुम दोनों को आर्या और पंक्ति की बातें सुनाना चाहती हूँ। आर्या पंक्ति के कमरे में गई है, आज पता चल जाएगा कि दोनों में से कौन गलत है। तुम दोनों चुप रहना और बस बातें सुनना, शांति जी ने कहा। पता क्या करना है, आपको तो दिखता नहीं है कि क्या आर्या सही है और पंक्ति गलत है, रूपा जी ने कहा। देखते हैं ना माँ, दोनों की क्या बातें होती हैं, आज सच में सब सामने आ ही जाएगा, वीर ने कहा और फिर आर्या पंक्ति के पास जाती है। तुम मेरे कमरे में क्या कर रही हो? पंक्ति ने पूछा। मेरी छोड़ो, तुम अपनी बताओ, तुम यहाँ क्यों आई हो? वीर के लिए आई हो ना तुम? वीर को मुझसे फिर से छीन लेने आई हो तुम? आर्या ने पूछा। छीना तो उसे जाता है ना जो तुम्हारा ना हो, और जैसे वीर को मुझसे तुमने छीना था। वीर मेरा पति है, उसे मुझे किसी और से छीनने की क्या ज़रूरत पड़ गई? पंक्ति ने मुस्कुराकर कहा। देखो तुम ज़्यादा नौटंकी मत करो, मैं इतनी आसानी से चुप नहीं बैठने वाली हूँ। वीर को तो मैं तुमसे हासिल करके रहूँगी। बहुत जल्दी ही है वो तुम्हें तलाक देगा और मुझसे शादी कर लेगा, आर्या ने कहा। सपने देखना अच्छी बात है, लेकिन सपने में और हकीकत में बहुत फ़र्क होता है। तुम चाहती हो कि वीर तुम्हारा हो जाए, उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तुम्हें जो करना है करो, लेकिन वीर हमेशा मेरा ही रहेगा। अब तो तुम्हारे पास कुछ है भी नहीं। मैं जब चाहूँ तुम्हें धक्के मारकर बाहर फेंक सकती हूँ, लेकिन मैं ऐसा करूँगी नहीं, क्योंकि मुझे तुम्हारा सच सबके सामने लाना है। मुझे सबको बताना है कि तुमने आज तक इस घर में कितना घटिया चालें चली है वीर को हासिल करने के लिए, पंक्ति ने कहा। किसी को तुम्हारी बात पर भरोसा होगा तब ना। जब वीर ने तुम्हें शिवम के साथ देखा था, याद है तुम्हें? तब तुम कितना चीख चीख कर चिल्लाई थी कि तुमने कुछ भी गलत नहीं किया, लेकिन फिर भी तुम्हारी एक नहीं सुनी। आर्या रंधावा ऐसी ही कोई चाल नहीं चलती है पंक्ति, आर्या ने मुस्कुराकर कहा। इसका मतलब है कि मेरा शक सही निकला। उस दिन मेरे और वीर के बीच में गलतफहमी पैदा करने वाली तुम ही थी ना, पंक्ति ने कहा। तुम्हारी प्रॉब्लम ही है, तुम्हें ना हर बात बहुत देर में समझ में आती है, और जब तक समझ में आती है तब तक बात ही तुम्हारे हाथ से निकल चुकी होती है। जैसे पहले भी मैंने तुम्हारी हर चीज़ को तुम्हारी गलती में बदलकर रूपा मम्मी की नज़र में तुम्हें गिरा दिया था, वैसे ही मैंने वीर के पहले कान भरे तुम्हारे खिलाफ, और उसके बाद होटल मैनेजर के साथ मिलकर मैंने तुम्हें और शिवम को बेहोश करके एक साथ कमरे में बेड पर सुला दिया। और तुम्हें और शिवम को जो मैसेज आया था ना कि वीर का एक्सीडेंट हो गया और वो होटल में है, वो भी मैंने ही करवाया था ताकि तुम और शिवम भागे भागे उस होटल में जाओ, होटल के उस कमरे में जाओ और मैं वीर को दिखा सकूं कि तुम्हारा और शिवम का अफेयर चल रहा है। तो तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारी जान लेने से पहले मैं एक बार भी सोचूंगी पंक्ति? आर्या ने कहा और अपने पास से एक चाकू को निकाली और पंक्ति के पीछे आकर उसे जोर से पकड़ा और चाकू उसके गले पर रखी। आर्या, ये क्या कर रही हो, छोड़ो मुझे, पंक्ति बोली। नहीं, जब तक तुम रहोगी ना तब तक वीर मुझसे शादी कभी नहीं करेगा, इसलिए तुम्हें ही ख़त्म कर देती हूँ। तुमने कहा था ना मुझसे कि तुम वीर के लिए मरने के लिए भी तैयार हो, तो मर जाओ ना, किसी को तुम्हारी कोई परवाह नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है, आर्या ने कहा। और तभी वीर ने आर्या के पीछे से हटाकर उसके हाथ से चाकू फिंकवा दिया। वीर, तुम यहाँ? देखो ना पंक्ति मुझ पर हमला करने वाली थी, वो तो अच्छा हुआ कि सही समय पर मैंने उसके हाथ से चाकू छीन लिया और अपनी जान बचाने के लिए उसके गले पर चाकू तानी ताकि मैं यहाँ से भाग सकूँ, आर्या ने कहा। और तभी रूपा जी भी शांति जी के साथ सामने आई। आर्या की बात सुनकर वीर को इतना गुस्सा आया, उसने एक तमाचा खींचकर आर्या को मारा। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे थप्पड़ मारने की? तुम्हें इस लड़की को थप्पड़ मारना चाहिए, इसे जान से मार देना चाहिए। इसकी वजह से मेरी ज़िंदगी में खाली मुसीबतें आई हैं, इस ओर से मेरे सब कुछ छीन लिया है, और तो और ये मेरी जान लेने आई थी अभी, आर्या ने कहा। तो रूपा जी ने भी उसे एक जोरदार तमाचा जड़ दिया। रूपा मम्मी, आर्या ने कहा, वीर और रूपा ने तेरी सारी बातें सुन ली है आर्या।
शांति जी ने कहा तो आर्या हैरान परेशान उन दोनों को देखे जा रही थी और मौका देखकर उसने फिर से चाकू उठा लिया। अब मैं पंक्ति को नहीं छोड़ूंगी, जब तक ये लड़की रहेगी ना मुझे मेरी खुशियाँ नहीं मिलेंगी, इसलिए मैं इसे ही ख़त्म कर देती हूँ, आर्या ने कहा और पंक्ति को फिर से दबोचा। आर्या कोशिश भी मत करना, अगर पंक्ति को कुछ हुआ ना तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, वीर ने कहा। अभी नहीं बचेगी वीर, तुम या तो मुझसे शादी करो वरना मैं इसे जान से मार दूंगी, आर्या ने कहा और पंक्ति के हाथ पर फिर से चाकू मारी, जिससे पंक्ति की एक आह निकल गई और उसके हाथ से खून बहने लगा। आर्या मुझे छोड़ो, पंक्ति चिल्लाई। नहीं, आर्या ने कहा और पंक्ति के पेट पर चाकू मारने ही वाली थी कि पंक्ति ने उसका हाथ जोर से पकड़ लिया, पर खुद को उसे छुड़ाने की कोशिश करने लगी। इस बीच में पंक्ति के हाथ पर एक दो चाकू की खरोंच और लग गए, उसके पूरे हाथ से खून बह रहा था। इस हाथापाई में वीर भी बहुत कोशिश करता रहा कि वो पंक्ति को आर्या के चंगुल से निकाल दे, लेकिन बार बार आर्या पंक्ति को नुकसान पहुंचाने की धमकी देकर वीर को दूर कर दे रही थी। तभी पुलिस आ जाती है, आर्या को पंक्ति को छोड़ना पड़ता है। यहाँ रूपा राठौड़ कौन है? पुलिस ने कहा। मैं हूँ इंस्पेक्टर साहब, मैंने आपको बुलाया है। इस लड़की ने मेरी बहू पंक्ति राठौड़ पर जानलेवा हमला किया है, आप इसे अरेस्ट कर लीजिए, रूपा जी ने कहा। रूपा मम्मी आप ये क्या कह रही हैं, मैं आपकी बेटी हूँ, मैं आपकी आर्या हूँ, आपको तो इस लड़की को थप्पड़ मारना चाहिए, मैंने कुछ नहीं किया है, सच कह रही हूँ, आर्या ने कहा। इंस्पेक्टर साहब आपको दिख रहा है ना मेरी पत्नी के हाथ से कितना खून बह रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ आर्या की वजह से हुआ, इसी ने चाकू मारा है पंक्ति को, वीर ने कहा। मेरे पास पूरी रिकॉर्डिंग है जिसमें आर्या ने पंक्ति पर चाकू ताना था, शांति जी ने कहा और फिर वो रिकॉर्डिंग पुलिस को दे दी जिसमें वो आर्या और पंक्ति की बातें रिकॉर्ड कर रही थी और आखिर में आर्या ने पंक्ति पर चाकू तान दिया। Miss Arya you are under arrest, police ने कहा और फिर हथकड़ी पहनाकर आर्या को अपने साथ लेकर गई। मैं ये सब कभी नहीं भूलूंगी, मैं वापस आऊंगी और आकर तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, आर्या ने कहा और फिर पुलिस उसे अपने साथ लेकर गई। पंक्ति तू ठीक तो है ना, तेरे यहाँ से कितना खून बह रहा है, चल फास्ट एड कर देते हैं, शांति जी कहती हैं और फिर पंक्ति का फास्ट एड करती हैं। फिर वीर पंक्ति के सामने आता है और उसके सामने घुटने के बल बैठ जाता है। मुझे माफ़ कर दो पंक्ति, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया, मेरे आंखों पर आर्या ने शक की पट्टी बांधी थी, मैं तुम्हारी माफ़ी के लायक भी नहीं हूँ, लेकिन प्लीज़ हो सके तो मुझे माफ़ कर दो। मैं जानता हूँ कि मैंने तुम्हें बहुत तकलीफ़ दिया है, तुम्हें जीते जी मार दिया मैंने, लेकिन अब मैं अपनी सारी गलतियाँ सुधारना चाहता हूँ, अपने हर दिए हुए दर्द का हिसाब तुम्हें प्यार करके चुकाना चाहता हूँ। प्लीज़ मुझसे नफ़रत मत करो पंक्ति, मैं मर जाऊँगा। वीर ने हाथ जोड़कर हल्का रोते हुए, मैं तुमसे कभी नफ़रत नहीं कर सकती हूँ वीर, जिस दिन से मैं तुमसे दूर हुई हूँ, मैंने बस यही सोचा है कि जल्द से जल्द तुम्हारा गुस्सा शांत हो जाए और तुम मुझे लेने आ जाओ। गुस्सा थी मैं तुमसे बहुत ज़्यादा, जो मैंने कहा उस पर तुमने भरोसा ही नहीं किया इस बात के लिए, लेकिन जो खुशी मुझे मिली थी ना, उसके बाद मैंने अपना सारा गुस्सा ख़त्म कर दिया और अपने रिश्ते को एक नया मौका देने के लिए मैं यहाँ आई थी। मैं जानती थी कि आप लोग मुझे इस घर में, आपकी ज़िंदगी में कभी जगह नहीं देंगे, इसलिए मुझे बुरा बनकर आना पड़ा, पंक्ति ने कहा और फिर वीर को खड़ा किया और फिर वीर ने पंक्ति को ज़ोर से गले लगा लिया। माफ़ी की हकदार तो मैं भी हूँ पंक्ति, मैंने तुम्हें बहुत बुरा भला कहा है, बहुत नफरत की है तुमसे। मैंने तुम्हें हमेशा आर्या से नीचे रखा, हमेशा तुम्हें ये एहसास कराया कि तुम मेरी ज़िंदगी में कोई मायने नहीं रखती हो। मुझे माफ़ कर दो पंक्ति, अपनी इस माँ को माफ़ कर दो, रूपा जी ने हाथ जोड़कर हल्का रोते हुए कहा तो पंक्ति ने उन्हें गले लगा लिया। मम्मी जी, मुझे लगता है कि आपको भी पंक्ति से माफ़ी मांगनी चाहिए, रूपा जी ने कहा। मैं क्यों पंक्ति से माफ़ी मांगूं, उल्टा पंक्ति को तो मुझे थैंक यू कहना चाहिए, शांति जी ने कहा। थैंक यू? वीर और रूपा जी ने साथ में पूछा। पंक्ति ने इस घर में आने के बाद अब तक जो भी किया है, जितने भी कदम उठाए हैं ना, सब मेरे कहने पर उठाए हैं। पंक्ति जिस दिन इस घर में आई थी ना, उसी दिन पंक्ति ने मुझे बताया था कि वो यहाँ आर्या का सच सामने लाने के लिए और वीर को वापस पाने के लिए आई है, कोई पैसे के लिए नहीं, क्योंकि प्रॉपर्टी उसके नाम कभी हुई नहीं थी। ये सब बस एक नाटक का आर्या को दिखाने के लिए, और इसमें पंक्ति की मदद मैंने और मिस्टर रंधावा ने की है, शांति जी ने मुस्कुराकर कहा। थैंक यू सो मच दादी, आपने मुझे मेरी पंक्ति लौटा दी। मैं इसके लिए आपका ज़िंदगी भर आभारी रहूँगा। मुझे दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे प्यारी खुशी दी है, मेरी जान, मेरा प्यार, वीर ने कहा और एक बार फिर से पंक्ति को गले लगा लिया। इससे बड़ी खुशी तो अभी मिलना बाकी है तुम दोनों को, शांति जी ने कहा। हमारा पूरा परिवार वापस से एक हो गया है, हमारी बहू वापस आ गई है, मेरा बेटा बहू एक हो चुके हैं, इससे बड़ी क्या खुशी है, रूपा जी ने पूछा। ये तो पंक्ति खुद ही बताएगी कि उसने कहा था कि जब सब ठीक हो जाएगा तो वो अपने मुंह से ये बात सबको बताना चाहेगी। पंक्ति बोलो, शांति जी ने कहा तो पंक्ति हल्का शर्माई और उसके बाद वीर के आंखों में देखने लगी। वीर, तुम पापा बनने वाले हो, पंक्ति ने कहा तो वीर को तो जैसे एक सेकंड के लिए सदमा ही लग गया। क्या पंक्ति, तुम माँ बनने वाली हो? रूपा जी ने खुशी से चहकते हुए कहा। जी मम्मी जी, यही तो सबसे बड़ी वजह थी मेरी वापस आने की, पंक्ति ने कहा। वीर तो खुशी से पागल हो गया था। उसने पंक्ति को अपनी गोद में उठाया और खुशी से नाचने लगा। वीर, मुझे नीचे उतारो, मुझे डर लग रहा है, पंक्ति ने हंसते हुए कहा तो वीर ने उसे थोड़ी देर और अपनी गोद में रखकर नीचे उतार दिया। Thank you so much पंक्ति, तुमने मुझे बहुत प्यार दिया है, बहुत खुश किया है। आई लव यू पंक्ति, वीर ने खुशी से कहा और फिर पंक्ति को गले लगा लिया। रूपा जी और शांति जी ने पंक्ति को आशीर्वाद दिया। पूरा राठौड़ परिवार खुशी से झूम रहा था।
अगले दिन खुशखबरी को सेलिब्रेट करने के लिए और पंक्ति के वापस आने के लिए घर में पार्टी रखी गई थी, जिसमें फातिमा और जोया, रागनी जी और संजीव जी भी इनवाइटेड थे। सबने पंक्ति को खूब प्यार दिया। पंक्ति की पूरी प्रेगनेंसी में फातिमा के अंडर में गुजरी। वीर और पंक्ति फिर से एक हो गए। वापस से उन दोनों की ज़िंदगी खुशियों से भर गई और इस बार वीर और पंक्ति के बीच में प्यार और भी ज़्यादा बढ़ गया था। आठ महीने बीत जाते हैं और पंक्ति ने एक बेटी को जन्म दिया, जिसका नाम उन्होंने खुशी रखा। अब उन लोगों की ज़िंदगी में सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ थीं। पंक्ति ने आखिर में अपने प्यार को जीत लिया। अब उन दोनों के बीच खुशियाँ और प्यार दोनों अटूट हो चुका था। आप सभी लोगों का इस कहानी को इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लिखने और बोलने में कोई त्रुटि हुई हो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें comment करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग कहानियाँ सुनने के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.